नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे HIV के बारे में कि HIV aids क्या है और HIV aids kaise hota hai एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में, और HIV aids के क्या लक्षण होते हैं, जो है HIV का जो टेस्ट होता है वो कब करवाना चाहिए, कौन सा टेस्ट जो है वो करवाना चाहिए और कीमत कितना होता है और टेस्ट का रिपोर्ट कैसे समझना है और HIV का क्या-क्या इलाज है और कैसे इसको रोका जा सकता है HIV को, तो इसके ऊपर जो हम लोग डिटेल से इस वीडियो में जानेंगे। तो HIV जो है एक प्रकार का वायरल इन्फेक्शन है, यानी कि वायरस से होने वाली बीमारी है जो हमारे शरीर के इम्यून सिस्टम पे अटैक करता है, यानी कि जो हमारे शरीर का जो इम्यूनिटी होता है उसको वो कमज़ोर कर देता है, जिसके वजह से जो है हमारे शरीर का जो है बीमारी से जो लड़ने की क्षमता होता है वो कमज़ोर हो जाता है। तो बेसिकली जो HIV होता है वो हमारे इम्यूनिटी पे अटैक करता है और इम्यूनिटी हमारा कमज़ोर कर देता है। जो HIV होता है वो एक्चुअली वायरस का नाम होता है, तो इसी वायरस के नाम पे जो है इस बीमारी को HIV बोला जाता है। तो HIV जो होता है वो वायरस का नाम होता है और इस वायरस से जो बीमारी होती है उसको एड्स बोला जाता है। तो HIV का जो पूरा नाम होता है वो होता है ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। तो ये एक प्रकार का वायरस है HIV। और जो बीमारी का जो नाम होता है वो एड्स होता है। तो जो एड्स का पूरा नाम होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। तो HIV जो के जो वायरस होते हैं वो दो प्रकार के बेसिकली होते हैं, HIV जो है वन और HIV टू। तो जो HIV वन होता है वो मोस्ट कॉमन जो है होता है, जो इन्फेक्शन होता है लोगों में, वो HIV वन का ही इन्फेक्शन होता है, यानी कि जिसको भी अगर HIV होता है तो मोस्टली जो है HIV वन का इन्फेक्शन होता है। और जो है जो वर्ल्ड वाइड जो है सबसे ज़्यादा जो है HIV वन का ही इन्फेक्शन होता है। लेकिन जो HIV टू का जो इन्फेक्शन होता है वो रेयर ही होता है। तो मोस्टली जो होता है ये जो वेस्ट अफ्रीकन कंट्री होता है उसमें ये ज़्यादातर होता है और कुछ केसेस में इंडिया में भी ये देखा गया है, और लेकिन मोस्टली जो है वो HIV वन होता है। हालांकि जो टेस्ट जो होता है लेबोरेटरी में वो HIV वन और HIV टू का दोनों का ही टेस्ट किए जाते हैं। HIV के कई सारे सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि फीवर आना और वेट लॉस होना या भूख कम लगना, इम्यूनिटी कमज़ोर होना या कोल्ड कफ जैसा सिम्टम्स होना, हाँ गले में दर्द या माउथ अल्सर या रात को पसीना आना, तो और भी कई सारे जो है HIV के सिम्टम्स होते हैं। तो ये डिपेंड्स करता है सीवियरिटी पे। अगर अर्ली स्टेज में है तो हल्का जो है फ्लू लाइक सिम्टम्स होगा। फिर जो है अगर वो जो है HIV का जो इन्फेक्शन होता है वो अगर काफ़ी दिन होने के बाद जो है वो एड्स पे कन्वर्ट हो जाता है तो फिर जो है ये जो है अचानक से वजन जो है कम हो जाएगा और फिर जो है फीवर लगातार जो है शरीर में फीवर बना रहेगा और जो पसीने आएगा, कमजोरी सा महसूस होगा और इम्यूनिटी जो है इतना कमज़ोर हो जाएगा कि उनको जो है कोई वैसा भी इन्फेक्शन जो है बार बार जो है अटैक करता रहेगा। हालांकि जो कुछ दिनों तक जो है HIV का जो सिम्टम्स होता है वो नज़र नहीं आता। हालांकि जो है HIV का जो सिम्टम्स होता है वो इन्फेक्शन होने के जो है वो जो है वो दो हफ्ते बाद ही जो है जो है एटलीस्ट बाद सिम्टम्स आता है, उससे पहले जो है सिम्टम्स नहीं आता है। HIV जो होता है वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने वाली बीमारी है, यानी कि जो कम्युनिकेबल डिजीज, इन्फेक्शियस डिजीज है, जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ब्लड के कांटेक्ट से या सीमेन के कांटेक्ट से या वेजिनल फ्लूइड जो होता है उसके कांटेक्ट से जो है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में होता है। तो जो HIV का जो इन्फेक्शन होता है एड्स का, वो मोस्टली जो है वो सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज बोला जाता है कि सेक्सुअली कॉन्टैक्ट से ज़्यादा होता है, यानी 80% जो होता है जो HIV का जो इन्फेक्शन होता है वो सेक्सुअली कॉन्टैक्ट से होता है। तो जो सबसे ज़्यादा उन लोगों में होता है जो बाइसेक्सुअल होता है, हाँ, जैसे कि मल्टीपल पार्टनर के साथ जो सेक्सुअल एक्टिव रहता है, तो उनमें ज़्यादातर जो है ये केसेस होते हैं। और उसके बाद जो है ब्लड कॉन्टैक्ट से भी होता है, जैसे कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन हो गया, एक व्यक्ति का ब्लड दूसरे व्यक्ति को चढ़ा दिया, या एक व्यक्ति का जो सिरिंज होता है वो दूसरे व्यक्ति में यूज हो गया, या किसी भी रीजन से जो है एक दूसरे का जो ब्लड होता है वो कॉन्टैक्ट हो जाता है, यानी कि HIV पेशेंट का और नॉन HIV पेशेंट का यदि ब्लड एक दूसरे में कॉन्टैक्ट हो जाए तो जो जो है दूसरे व्यक्ति को भी हो सकता है। उसके बाद जो है प्रेगनेंसी जो है उसमें जो है अगर कोई मदर प्रेग्नेंट है और जो वो तो उसके जो पेट में जो बच्चा होगा तो उसको भी HIV होने के चांसेस रहते हैं। तो इसीलिए जो होता है प्रेगनेंसी में जो है HIV test जो है हर प्रेग्नेंट लेडीज़ को करवाया जाता है। उसके बाद जो है ब्लड ट्रांसफ्यूजन से पहले, यानी कि ब्लड चढ़ाने से पहले और देने से पहले दोनों का ही जो है HIV aids जो है टेस्ट करवाया जाता है। और ऑर्गन ट्रांसप्लांट से भी HIV aids हो सकता है। उसके बाद जो है मोस्टली ये देखा गया है कि जो है जो हमारा सिरिंज होता है या सर्जिकल आइटम्स होते हैं हॉस्पिटल में या क्लिनिक में, जो इन्फेक्टेड पर्सन का एक दूसरे का मिक्स करके यूज करते हैं, तो उससे भी HIV aids होने के चांसेस रहते हैं। तो जो बेसिकली जो HIV aids होता है वो ब्लड कॉन्टैक्ट से, सीमेन कॉन्टैक्ट से और वेजिनल फ्लूइड जो होता है उसके कॉन्टैक्ट से होता है। तो HIV aids के रोकने का सबसे बेस्ट तरीका ये है कि जो है आप जो है जब भी आप सेक्सुअल एक्टिव होते हैं तो कंडोम यूज करके आपको सेक्स करना चाहिए। उसके बाद जो है एक दूसरे का ब्लड जो है आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि एक एक व्यक्ति का ब्लड दूसरे व्यक्ति में जो है मिक्स नहीं होना चाहिए, यानी कि किसी भी तरह से कांटेक्ट में नहीं आना चाहिए। तो ये सब चीज़ें होती है। दोस्तों HIV aids जो है वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता तो है, लेकिन कई सारे ऐसे चीज़ें होती है जिसमें जो है HIV aids एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलता है। तो हमें जो है HIV पेशेंट के साथ जो है भेदभाव नहीं करना चाहिए। तो HIV पेशेंट्स भी जो है अब जो है नॉर्मल रूटीन में अपना डेली लाइफ जीते हैं, ऑफिस में काम करते हैं, जो है पब्लिक गैदरिंग में होते हैं, जो नॉर्मल जैसा हम लोग रहते हैं वैसे भी जो है अब HIV पेशेंट जो है वैसे रहते हैं। तो हमें भी जो है HIV पेशेंट के साथ कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए, क्योंकि कई सारे ऐसे रीजन होते हैं जिसमें HIV तो है होता नहीं है। तो जिससे जैसे कि हम स्विमिंग पूल में जैसे नहाते हैं और कोई व्यक्ति जो है एच पेशेंट है, अगर वो भी स्विमिंग पूल में नहा रहा है तो उससे हमें एच नहीं हो सकता है। उसके बाद जो है लिप टू लिप किस करने से या जो है सलाइवा के कांटेक्ट में आने से, जैसे थूक वगैरह हो गया, पसीना हो गया या आंसू हो गया, तो इन सब के कांटेक्ट से जो है एचआईवी जो है नहीं होता है। जैसे मच्छर हो गया काटने से, उसके बाद जो टॉयलेट शेयर करने से, बेड शेयर करने से, साथ में सोने से, या फिर खाना खाने से साथ में, या पानी पीने से, तो ये सब चीज़ों में जो है एचआईवी जो है हाथ मिलाने से, तो ये सब चीज़ों में जो एचआईवी है वो नहीं होता है। तो इन सब चीज़ों से हमें डरना नहीं चाहिए। एचआईवी के कई सारे टेस्ट होते हैं लेबोरेटरी में। तो जो मेनली जो टेस्ट होता है लेबोरेटरी में वो है एंटीजन और एंटीबॉडी टेस्ट होता है, कॉम्बिनेशन दोनों का होता है, जो एलाइजा टेक्निक से होता है। तो ये जो टेस्ट होता है वो इन्फेक्शन होने के, यानी कि अगर कोई व्यक्ति एचआईवी पेशेंट के कांटेक्ट में आया है तो उसके जो है आने के अठारह से पैंतालीस दिन बाद जो है ये टेस्ट करवाने पर पॉजिटिव या नेगेटिव होता है। उसके बाद जो है दूसरा जो टेस्ट होता है वो एंटीबॉडी टेस्ट होता है, तो ये भी एलाइजा टेक्निक से होता है। तो ये भी जो वो होता है तीन हफ्ते बाद ही जो है ये टेस्ट जो है तीन से आपको आठ वीक बाद ही जो है ये टेस्ट करवाने से पॉजिटिव या नेगेटिव आता है। उसके बाद जो तीसरा जो टेक्निक होता है, जो टेस्ट होता है वो न्यूक्लिक एसिड टेस्ट होता है, जिसको नेट बोलते हैं। तो ये पीसीआर टेक्निक से होता है। तो ये जो होता है वो सबसे अच्छा टेस्ट होता है। तो अर्ली जो है स्टेज में जो है एचआईवी वायरस का पता चल जाता है। हफ्ते दस दिन में जो है एचआईवी वायरस का पता चल जाता है, यानी कि कोई इन्फेक्शन हुआ है किसी के शरीर में तो उसके हफ्ते दस दिन बाद ही जो है टेस्ट कराने से ये पता चल जाता है। लेकिन हालांकि ये जो टेस्ट होता है थोड़ा कॉस्टली होता है। और तीसरा जो चौथा जो टेस्ट होता है वो वेस्टर्न ब्लॉट टेक्निक से होता है। तो ये जो टेस्ट होता है तब करवाया जाता है जब किसी व्यक्ति को एचआईवी जो है पॉजिटिव होता है, यानी कि जो रैपिड टेस्ट टेस्ट से या एलाइजा टेक्निक से अगर टेस्ट करवाने पर उसका पॉजिटिव होता है तो फिर जो है कंफर्म करने के लिए जो है वेस्टर्न ब्लॉट टेक्निक से टेस्ट किए जाते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि एचआईवी के मोस्ट कॉमन जो दो टेस्ट होते हैं वो H I V one and two antigen and antibody test होता है, जिसको स्क्रीनिंग टेस्ट भी बोलते हैं, जो एलाइजा टेक्निक से होता है। और दूसरा जो होता है वो H I V one and two antibody test होता है। तो जो एंटीजन और एंटीबॉडी टेस्ट होता है उसमें जो एच I V virus होता है उसका एंटीजन भी देखा जाता है और उसके साथ साथ एंटीबॉडी जो है उसमें पता लगाया जाता है। और जो H I V one and two antibody test होता है उसमें जो एच I V antigen जो हमारा इन्फेक्शन हुआ है हमारे बॉडी में, तो उसके अगेंस्ट जो हमारा बॉडी जो एंटीबॉडी बनाता है तो उसमें वो एंटीबॉडी का पता लगाया जाता है। दोनों ही एलाइजा टेक्निक से होते हैं, लेकिन जो H I V one and two antigen और एंटीबॉडी टेस्ट होता है वो मोस्टली जो है रूटीनली परफॉर्म किए जाते हैं या डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किए जाते हैं।
तो जो HIV test के लिए जो है ब्लड सैंपल की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि ब्लड टेस्ट से होता है ये, तो ब्लड सैंपल की ज़रूरत पड़ती है। तो जो ब्लड सैंपल HIV अगर कोई पेशेंट है टेस्ट करवाने आता है तो हमें जो है बहुत केयरफुली जो है ब्लड सैंपल लेना चाहिए, क्योंकि नीडल स्टिक इंजरी से भी HIV होने के चांसेस रहते हैं जो lab technician होते हैं, तो क्योंकि वो ब्लड के कांटेक्ट में रहते हैं, तो इसीलिए जो हमें सावधानी बरतनी चाहिए। ब्लड लेते टाइम या टेस्ट परफॉर्म करते टाइम हमेशा ग्लव्स पहन के यूज करना चाहिए, टेस्ट परफॉर्म करना चाहिए या सैंपल लेना चाहिए। उसके बाद इस टेस्ट के लिए जो है फास्टिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है, कभी भी यह टेस्ट करवा सकते हैं। और इस जो टेस्ट जो होता है रूटीनली जो परफॉर्म किया जाता है, उस टेस्ट का जो प्राइस होता है वो 400 से 500 होता है। हालांकि ये लेबोरेटरी वाइज जो है थोड़ा चेंज हो सकता है और रिपोर्ट जो है सेम डे हो जाएगा। और इस टेस्ट को करने के लिए जो है जो भी पेशेंट आते हैं तो उसको एक फॉर्म फिल करने के लिए दिया जाता है, कंसेंट फॉर्म होता है, तो वो मैंडेटरी होता है हर सभी के लिए। उसमें पेशेंट का नाम, एड्रेस, डिटेल वगैरह होता है। तो इस HIV test का जो रिपोर्ट होता है वो पॉजिटिव या नेगेटिव में होता है, या रिएक्टिव या नॉन रिएक्टिव होता है। तो जो यदि टेस्ट में पॉजिटिव है या ये रिएक्टिव लिखा हुआ है तो इसका मतलब जो HIV आपका जो है प्रेजेंट है आपके बॉडी में। और यदि निगेटिव है या नॉन रिएक्टिव है, इसका मतलब आपके बॉडी में जो है आपका जो टेस्ट है वो निगेटिव आया, इसका मतलब आपका जो है बॉडी में जो है अब HIV प्रेजेंट नहीं है। अब यदि किसी व्यक्ति को HIV नेगेटिव आता है तो HIV नेगेटिव आने के कई सारे रीजन होते हैं। या तो आपने अर्ली स्टेज में ही जो है आपने HIV का टेस्ट करवा लिया, इन्फेक्शन होते ही जो है आपने 10 दिन बाद टेस्ट करवा लिया, तो उसका एक विंडो पीरियड होता है कि जो है इन्फेक्शन होने के कितने दिन बाद टेस्ट करवाना चाहिए तभी पॉजिटिव नेगेटिव कंफर्म होता है। तो उस जो है उसको विंडो पीरियड बोलते हैं। तो यदि आपने विंडो पीरियड में टेस्ट करवा लिया तो हो सकता है आपका निगेटिव आ जाए, यानी अर्ली स्टेज में। तो अगर आपका निगेटिव आता है और आपको सिम्टम्स है तो आपको जो है फिर से दोबारा जो है आपको एक, एक टेस्ट जो है करवाना चाहिए। तो उसमें भी यदि आपको निगेटिव आता है तो फिर आपको निगेटिव माना जाता है। हालांकि कुछ ऐसे डिजीज होती है हमारे शरीर में जिसके वजह से जो है फॉल्स पॉजिटिव भी आ जाता है, जो कुछ जैसे रोमेटॉइड आर्थराइटिस हो गया या ट्यूबरक्लोसिस हो गया, तो कोई सारे ऐसे जिसमें फॉल्स पॉजिटिव होता है तो फिर उसको रिपीट जो है टेस्ट करवाया जाता है। उसके बाद यदि किसी व्यक्ति को HIV पॉजिटिव आता है टेस्ट में तो फिर जो है उसको जो है फर्दर जो है टेस्ट करवाया जाता है, उसी सैंपल से दूसरा टेस्ट करवाया जाता है। फिर उसमें भी यदि पॉजिटिव आता है जो है फिर उसको जो है 10 दिन 15 दिन बाद टेस्ट करवाने से फिर यदि पॉजिटिव आता है तो फिर उसको पॉजिटिव माना जाता है। उसके बाद यदि HIV पॉजिटिव आता है एलाइजा टेक्निक से तो फिर उसको वेस्टर्न ब्लॉट टेक्निक से भी जो है उसको टेस्ट करवाया जाता है, उसमें भी पॉजिटिव आता है तो फिर उसको पॉजिटिव माना जाता है HIV का। तो ये था हमारा HIV के ऊपर। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।